हे हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Godox 200 के बारे में, Godox 200 AD Pro। तो इस लाइट का मैं Unboxing करूंगा और एक और वीडियो इसके लिए बनाऊंगा जिसके ऊपर मैं आपको बताऊंगा कि डायरेक्टली अगर हम इस लाइट का यूज़ करते हैं तो क्या रिजल्ट्स आते हैं। बट पैरेलली फोटोग्राफर एक मिस्टेक ज़रूर कर जाते हैं और वो मैंने मैक्सिमम बार देखा है कि AD 200 Pro ले तो लेते हैं, बट इसके साथ साथ जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ लेनी होती है वो हम भूल जाते हैं और हमारे बेस्ट आउटपुट को हम मिस कर जाते हैं। तो मैं हूं Dhruvin Jain from DSLR Academy। पूरा समझते हैं कि इसका कैसे क्या-क्या चीज़ें हैं इसके अंदर, और इसके साथ जो पैरेलल मैं आपको बोल रहा था कि एक चीज़ मिस कर जाते हैं वो है Godox का सॉफ्ट बॉक्स। का जो छोटा सॉफ्ट बॉक्स है ये अगर लेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। रिजल्ट्स कैसे बेस्ट मिलेंगे तो मैं ऑलरेडी आपको एक बात बोल चुका हूँ कि आने वाला एक और वीडियो जो मैं बनाऊंगा इसके ऊपर आउटडोर शूट करके दिखाऊंगा कि आप अगर आउटडोर में प्री वेडिंग, नॉर्मली ये लाइट हम लेते हैं किसके लिए, प्री वेडिंग शूट करने के लिए, तो प्री वेडिंग में कितनी इसकी हेल्प मिलती है और डे टाइम में कितनी हेल्प मिलती है और इवनिंग टाइम में कितनी हेल्प मिलती है और मॉर्निंग टाइम में कितनी हेल्प मिलती है, वो सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूँ प्रैक्टिकल सेशन के अंदर। पर इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि कैसे इसको असेंबल करना है और इसके अंदर क्या-क्या है। और थर्ड चीज़ है हमारे पास ट्रिगर, तो ट्रिगर कैसे इसके साथ अटैच कर सकते हैं। अगर आप एज ए बिगनर हैं तो इस पूरी बात को बहुत अच्छे से समझें ताकि आपको पता लगे कि इसको असेंबल कैसे करना है और इसका आउटपुट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। जो हमारे पास 200 प्रो है इसको हम ओपन करेंगे। सबसे पहली बात है कि बहुत अच्छा केस हमको मिलता है। इस बॉक्स को हम थोड़ी देर साइड में रखते हैं। Then इसको ओपन करके अगर देखें तो फर्स्ट चीज़ जो है मैनुअल हमारे सामने आता है। सो यहाँ पर है हमारी AD 200 Pro। First यहाँ पर इसमें बैटरी लगेगी। बट एक चीज़ आपको और बता दूं, इस लाइट को अगर हम एक बार फर्स्ट लुक देखें अगर, तो यहाँ पर जो आ, ये है, ये यहाँ पर स्टैंड आप यूज़ कर सकते हैं, then यहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो एडवांटेज ऐसा है कि अगर आप चाहें तो लाइट को ऐसे यूज़ करें, चाहे आप वर्टिकल यूज़ करना चाहें तो वर्टिकल भी यूज़ कर सकते हैं। तो फर्स्ट चीज़ ये AD 200 Pro। Then इसके साथ साथ हमारे पास हमको मिला है बैटरी, ठीक है। तो बैटरी का ग्रिप अपन हटाकर सबसे पहली चीज़ ये जो लाइन है और यहाँ पर जो एक आपको पैरेलली सेम ऐसी के ऐसी अंदर आप देखेंगे तो आपको लाइन मिलेगी ताकि आप इसको इजीली अटैच कर सकें। तो ये मैंने बैटरी को अटैच किया। और क्या-क्या है हमारे पास वो हम देखते हैं। सबसे पहली चीज़ कि इस पॉलीथिन के अंदर अगर देखा जाए तो है हमारे पास एक क्लैम्प, then after cable है, चार्जर है। चार्जर के अंदर अगर देखें तो यहाँ पर पूरा पावर मेंशन कर रखा है कि 25, 50, 80 और 100, यानी कि अगर आपका बैटरी कितना चार्ज है वो भी आपको यहाँ कंप्लीटली मेंशन हो जाता है। Then ये एक बहुत ही काम की चीज़ है कि नॉर्मली एक फोटोग्राफर डायरेक्ट इसका यूज़ करता है, बट अगर आप ये चीज़ इसके साथ जो अटैचमेंट दे रखा है वो क्या अटैचमेंट है कि अगर आप चाहें तो इसको फ्रंट जो ट्यूब है, ठीक है, हमारी जो लाइट है, इसको इस बटन को प्रेस करके आप इसको निकाल सकते हैं और देन सेकेंडरी जो ये है इसको आप अटैच कर सकते हैं। इससे बेनिफिट क्या होगा कि हमारे पास एक ट्यूब एक्स्ट्रा है, उसको आप यहाँ अटैच कर सकते हो, जिसके अंदर एक रेड पॉइंट है और यहाँ पर भी एक रेड डॉट है। इसको आप लें और इसको आप इस तरीके से अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये मेरी AD 200 light completely ready हो चुकी है। अब हम इस बॉक्स को एक बार साइड में रखकर जो हमारा सॉफ्ट बॉक्स है, ठीक है, वो हम देखते हैं कि सॉफ्ट बॉक्स का हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो फर्स्ट सॉफ्ट बॉक्स को मैं ओपन करता हूँ। ब्यूटी डिश के अंदर जो हमारी डिश लगती है वो डिश है। बहुत अच्छी बात है कि छोटे सॉफ्ट बॉक्स में हमको ये मिला है। देन एक ये ग्रिड है, ठीक है। ग्रिड के बाद ये हमारा एक सॉफ्ट बॉक्स है, इस बॉक्स का भी यूज़ नहीं है, इसको हम रखते हैं साइड में। देन ये रहा हमारा सॉफ्ट बॉक्स और एक और चीज़ है इसके अंदर जो है ये वाइट डिफ्यूज़र। तो फर्स्ट हम सॉफ्ट बॉक्स को एक बार अटैच करके देखते हैं। सबसे अच्छी बात है कि जैसे ही आप इसको अटैच करने जाएंगे तो ये आजकल जितने भी नए लेटेस्ट सॉफ्ट बॉक्स आए हैं वो सारे अम्ब्रेला की तरह आए हैं। जैसे ही आप इसको अटैच करते हैं और इसका एक स्क्रू आप टाइट कर लेते हैं इमीडिएट, ये आपका सॉफ्ट बॉक्स हो गया रेडी। इतना इजी असेंबल है। देन आप फिर उसके बाद लाइट को थोड़ा सा और डिफ्यूज़ करना चाहते हैं तो आपके लिए एक जो डिश है उसको भी आप as a screw wise easily assemble कर सकते हैं। ये मेरा सॉफ्ट बॉक्स अटैच हो चुका है। इसके बाद आपके लिए है फ्यूज़र। ये रहा आपका सॉफ्ट बॉक्स का डिफ्यूज़र, इसको मैं अटैच करता हूँ। एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखें कि आपको ये बॉटम से अटैच करना है ताकि ऊपर आपकी ग्रिड लगेगी। ये मेरा डिफ्यूज़र ऐड हो गया। अब मैं आपके लिए आने वाले वीडियो के अंदर नॉर्मली इस वाइट डिफ्यूज़र से क्या आउटपुट आता है और ये ब्लैक अगर हम ग्रिड यूज़ करते हैं तो हमारे पास क्या आउटपुट आता है, ये सारी बातें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। ये एक बार मैं ग्रिड अटैच कर देता हूँ प्रॉपर वे से। तो ये मेरी ग्रिड कंप्लीटली रेडी है और अब इसको मैं अटैच करता हूँ इस लाइट के साथ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अटैच करते टाइम आप थोड़ा सा ध्यान रखें कि इसको आप जैसे ही ऐड करते हैं, ठीक है, इसको एक हल्का सा आप इस तरीके से मूव करें। ये मेरा अटैच हो गया, ये मेरी कंप्लीटली रेडी। यहाँ पर लॉक का बटन है, आप इसको लॉक भी कर सकते हैं। ये आपका प्रॉपर लॉक है। देन अब मैंने बैटरी इसमें डाल रखी है तो मैं इसको ऑन करता हूँ। इसका ऑन का बटन नॉर्मली सब पब्लिक यहाँ ढूंढती है, बट इसका ऑन का स्विच यहाँ नहीं है, हमारे पास यहाँ साइड में है। तो आप इसको जैसे ही करेंगे ये मेरा फ्लैश हो गया ऑन। देन इसमें अलग-अलग मोड्स दे रखे हैं, multi, then TTL, then manual. ये तीन मोड्स हैं हमारे पास जिसको हम यूज़ कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। वाईफाई दे रखा है। अब इसको ट्रिगर के साथ कैसे अटैच करना है, तो हमारा जो थर्ड है वो है हमारा ये ट्रिगर, ठीक है, Godox का TTL wireless flash trigger.
देन इसको जैसे ही मैं ओपन करता हूँ, ये रहा मेरा ट्रिगर। देन अब मैंने इसको ऑन किया। फर्स्ट कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर कि इसका चैनल और इसका चैनल सेट होना चाहिए। कि जैसे अगर देखा जाए तो यहाँ पे चैनल वन है, यहाँ चैनल वन है, तो अगर आपका चैनल सेट नहीं है तो आप इस चैनल के बटन को आप प्रेस कर सकते हैं। देखिए ये ब्लिंक हो रहा है, ब्लिंक हो रहा है तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। अगर आपका चैनल अगर डिफरेंट है तो वो फायर नहीं करेगा, और अगर चैनल अगर सेट है आपका तो यहाँ से जैसे ही आप इस बटन को प्रेस करेंगे और ये लाइट आपकी फायर हो जाएगी। सो ये आपने अभी देखा अनबॉक्सिंग इसका। बहुत से लोगों को नहीं आइडिया होता कि इसका एक आगे सॉफ्ट बॉक्स भी आता है, तो मैंने मैक्सिमम प्री वेडिंग्स में देखा है, बहुत फोटोग्राफर्स को देखा है कि वो इस फ्लैश को डायरेक्ट यूज़ करते हैं, एज ए जैसे हम छोटी फ्लैश को यूज़ करते हैं, बट डायरेक्ट की जगह अगर आप सॉफ्ट बॉक्स का यूज़ करेंगे तो आप लाइट को थोड़ा सॉफ्ट कर सकते हैं। सो गाइज ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई है, बट इसी वीडियो पर अधूरे नहीं रहना है। हम आगे जाकर मैं आपको इसका आउटडोर के अंदर प्रॉपर यूज़ बताऊंगा, क्योंकि ये बैटरी ग्रिप है, बैटरी बैकअप लाइट है, तो इसका इंडोर उतना यूज़ नहीं है, इसका आउटडोर ही यूज़ है। तो इसको कैसे यूज़ करना है, कैसे इससे बेस्ट रिजल्ट्स आप क्रिएट कर सकते हैं डे टाइम में और इवनिंग टाइम में, और डे टाइम में ये कितनी हेल्पफुल है, ये सारी बातें नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो बने रहिएगा इस चैनल के साथ।